असलावनेकूम, इस वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस किया जा रहा है, मैं 302 का लेक्चर 31 इस लेक्चर के अंदर के भी दो पार्ट्स बनाए जाएंगे, पहले पार्ट के अंदर हम स्टेटिस्टिक को कर लेंगे और second part के अंदर मैं XL को करेंगे, जो इस लेक्चर का हिस्सा है इस part 1 के अंदर हमने क्या करना है, line fitting क्या थी, कि जो हमें ये data जो आप देख रहें ये dots जो आपकर नजर आ रहे हैं, हमने प्लाट किये थे scatter diagram में हमारे प्लाट कर लिए, x y axis के उपर, प्लाट कर लिए प्लाट करने के बाद हमें r वहां से मिल गया, हमें पता चल गया कि इस जो दो variables है, एक variable x axis के उपर है और दूसा variable y axis के उपर, इन दोनों के दर्वेल एक relation exist करता है अगर हमें पता चल जा कि relation exist करता है, तो फिर further इसके लिए regression analysis के उपर गाप किया जाता है और ये भी मैं आपको बता चुक हैं कि regression analysis में line ही बनाई जाती है, कि line की equation बनाई जाती है line की equation calculate करना regression model का काम है और जो relation है, दो variable के दर्में relation का exist करता है, नहीं करना इसका बताना correlation का काम है ठीक है जी, अभी हमने ये जो आपको दो figures नजर आ रही है इसके उपर, ये दोनों ही इसके हमारे course का हिस्सा नहीं है ठीक है, क्योंकि जो हम simple regression model पे काम करेंगे, वह simple regression model ये होता है, चले हैंड होट के उपर आपको देखाता हूँ यह दो model कों से है, यहाँ पर आप सिर्फ यह देख लें कि non-linear equation बनेगी इसकी, ठीक है non-linear क्या होता है, कि एक variable से बढ़ने से, दूसरा variable का एक खास number तक तक तो बढ़ना, उसके पास उसका behavior चेंज हो जाना जैसे के, अब यह आप देखें जरा, x-axis के उपर यह, यह y-axis है, जैसे ही point ऐसे x-axis के long value बढ़ रही है, y-axis के long value ऐसे state ऐसे नहीं जा रही, ठीक है अगर आप हमने यह plot किये, blue वाले dots आप को नदर आ रहे है, plot करने के बाद हमने एक equation जो है, एक line जो है, इसके अंदर से draw की, आप उड़ा करने के बाद हमें पता चला, कि इनके दर्मियान भी को relation exact नहीं करता, क्योंके, x-axis के long value बढ़ती जा रही है, जो के independent value है, बढ़ती जोड़ा text ज्यादा अच्छा explain के हो है, handout के अंदर, lecture 31 के लिए, मैं आप वहां लेके चलता हूं, वहां से आपको काफी चीजे में, बड़े कम time के अंदर explain कर दो है, आचा जी, तो यहां से देखे, there are different types of regression models, the simplest is the simple linear regression model of a relationship between variables that can be represented by a state line equation, तो simple linear regression model क्या होता है, उसके अंदर एक state line की equation मनाई जाती है, ठीक है जी, अब start कहां से होता है model, आपको पता scatter diagram से, linear relationship exist करता है, नहीं करता है, इस चीज़ का हमें scatter diagram पता देती, scatter diagram इस तरह की होती है, हम पढ़ चुके, बाते repeat देखे कितनी हो रही है, और आपको बहुत अच्छा जानी चाहिए, अच्छा जी, फिर ये कह रहा है कि यहाँ पर linear regression की दो types of models हम consider कर रहे है, first model हम consider करें है, population के लिए, population linear regression model, second हम consider करें है, sample के लिए, तो ही है, sample linear regression model, population linear regression model, हम दोनों की equation देखेंगे हैं यहाँ पर, अब यह वाली जो पर आपको वहाँ प explain करके है, य यह दो, जो models है, non-linear, ठीक है, और no relationship, जो exist कर रहा है, तो नो relation exist कर रहा है, तो फिर तो regression की दर जाये ही नहीं जाता, means कि को equation line fitting वाला drive नहीं किया जाता, अच्छा, जब relation exist करता, non-linear हो तो उसकी equation, जाहरे parabolic equation जो होती है, xk वाली equation तो उस तरह की equation बनेगी, वह मारे scope में नह हमने सिरू linear equation के उपर बात करनी है, अब जब हम linear equation की बात करें तो linear equation ऐसी होती है, जिसके अंदर independent variable, या independent variable की जो degree होती है, जिसके power होती हो, mac1 होती है, y is equal a plus b x, हम बड़े को छोटी class होती है, 8, 9 class से बढ़ते हारे, यह linear state line की equation की होती है, इसके अंदर a जो होता है, a y intercept को represent करता है, और b जो है, b represent करता है slope of the line को, x हमारा independent variable होगा, y हमारा independent variable हो गया और यह बात हम काफी देर से करते हैं, इसी तक, अभी हम देखते हैं कि जो b है, b, जिस slope, slope कैसे हम calculate करते हैं, जो हम plot किया है, जब data को, जो हमने देखा उसके अंदर, plot करने के बात हम line उसके अंदर स करते हैं, ठीक है, तो line drag की, तो अभी यह axis और y axis है, हमारे पर तो अगर theta हो, तो हम भी slope नहीं कहा सकते हैं, यह एक दूसरा method है, जिसके अगर अगर theta दे दे ता paper में आ जाता है, तो आपको slope निकाली आनी चाहिए, यह इस तरह ही कि अगर figure दे जाता है, तो फिर भी आपको को कहते हैं, यह जो value है, origin से लेके यह उस point तक होता है, जहां से यह line य-axis को cut करें हुज़र रही है, इधर तक के distance को कहते है, a, y intercept को कहते है, फिर यहां से line exceed ही, आप straight खेंची जाती है, और यहां पर उपर मिला दी जाती है, आप थोड़ा आगे जाके मिलाएंगे, कोई हर सकते हैं, कोई साथ, MN जो होता है, perpendicular होता है, और LN होता है, base, MN, LN means perpendicular, base करते हैं, तो 10 trigonometric function 10 बन जाता है, और 10 theta जो है, वो slope के लिए trigonometric में ही slope के लिए use किया जाता है, 10 theta निकालने तो slope means निकल आई आपके पास, ठीक है, तो यह इस line line की slope आगी, अभी यह तो था, 10 theta की से निकालने का तरीका का, अभी जो regression model है, वो ऐसे भी निकालता है, जो कि अभी हम करने लगे हैं, यह ज्यादा regression model में इस line line को discuss किया जाता है, अभी वो जो line है, equation of line जो है, वो है, yi is equal to a plus bxi plus ei, अभी यह जो है equation line, इसके अंदर जो a क्या है, b क्या है, यह तो हमें प अभी नया, e है error, ठीक है, इसको standard error भी कहते है, random error भी कहते है, अभी population linear regression model के लिए, हमें यह equation यह दिखा रहा है, ठीक है, y is equal to b0, इसको b0 पहले पढ़े, b0 plus beta 1, sorry, beta 0 plus beta 1, xi plus, यह जो यह symbol है न, यह epsilon होती, epsilon, Greek word है, epsilon, इसको random error कहेंगे, और हमें पता है, यह beta 1, population slope है, और यह beta 0, यह intercept है, तो बाकी इसके अंदर कोई ऐसी value नहीं आ रही नहीं, जो कि मैं आपको explaining गहाँ है, ठीक हो गया, अभी इसकी तरह यह हमें equation देखते हैं, दूसरी, जो के है sample के लिए, ठीक है, अभी इसके अंदर एक epsilon, अभी explain कर लेते हैं पहले, सारी equation व अभी इसने लिख दी, उसने का जो epsilon है, जैसी यह line अब खिची है, यह dotted line देखने हैं अब, यह dotted line जा ली, dotted line से, किसी भी यह dot है, black dot है, किसी का भी dotted line से जो distance होता है, वो actually error है, ठीक है, error, इसको random error करते हैं, अभी यह वाली equation, अगर हम sample linear regression के लिए करते हैं बात, अगर, आप population का, वो difference अभी तो पता होना चाहिए आपको, population जो है, total जिसका analysis करना होता है, वो होता है, और sample वो होता है, कि उसी को हमने, जो एक, एक part उसार ले के हम जब उसका analysis करते हैं, तो वो sample कहलाता है, जैसे फ़र्ज करें, हम गंदम लेने जाते हैं, जो मार्किट के अंदर, तो तो उससे आप देखते हैं, गंदम और आपको आपको कहते हैं, ठीक है, यह गंदम ले ले, तो इसी तरह उसके क्या कर रहे हैं, उसको, उसका result देखके, आप multiply कर रहे हैं, उसको हाँ अजीम कर लिए, आपके आपने total गंदम भी ठीक होगी, इसी तरह जब sample ले जाता है, sample क पर सारी statistic apply कर ली जाती है, तो हम population का भी result conclude कर लेते हैं, कि यह population भी ऐसी ही नज़र आएगी, उसके result भी ऐसी ही होगी, इसकी equation जो y is equal b, b0 plus b1 xi, plus ei, अब population वो इसके लिए ना, यह variables के difference हम नहीं याद रख रहे हैं, बस, उसके अंदर यहाँ पे था, बीटा, ठीक है, एक म दिखा देता हूँ, यह लें, यह में इस slide मिलगी है, यह equation जो दिख रहे हैं, y is equal b0 वाली equation, और दूसके ज़राब है, y is equal b0 वाली equation, तो यह वाली equation है population के लिए, और यह वाली equation है, sample के लिए, अपने difference याद रख रहे हैं, कि sample के अंदर बीटा भी use हुआ है, और population के लिए बीटा यूज़ हुआ है, इसके लिए अंदर error के लिए e use हुए sample के अंदर, population के लिए error के लिए e epsilon यूज़ हुए epsilon, पाकि यह दोनों के एक के उपर प्लाट करके भी इसने दिखाया है, यह वाला जो color है, यह इसने, यह दिखे, इसका color जो है na sample का, वह इस line जैसा है, sample को यह दिखाया है, यह जो color है, purple सा, pink सा, pink सा शायद color pink है, तो यह वाला जो color है, यह dot line में दिखाया है, ठीक है, इन दोनों को इसने एक के उपर ही दिखा दिया, अभी जो values आपने प्लाट की थे उनको कहरा observed values, observed इस वज़ए से कि अपने वो market से, market से जब survey किया है, तो वहां से ले लिए, अभी किसी भी line का, जो observed value से distance होता है, उसको error कहते है, random error, अभी दबार हमें handouts पर चलते हैं, तो हमने difference भी देख लिया दोनों का, अभी एक problem हल करेंगे है, regression equation का आपको idea होने कि solve कैसी करते है, एक हमें उन्होंने values देंगे है, एक सी values देंगे है, एक सी values वह कहना, the estimated regression, regression line of y on x, find करें, equation गहरा आपके पास यह है, y is equal to a plus bx, और हमें बता है, अगर हमारे पास a हो, जो के intercept है, और अगर b हो, जो के slope है, तो हम इसको calculate करके देंगे सकते हैं, और यह कैसे calculate हुआ, इसके formulas हमने हमने पहले पढ़ चुके हैं, previous lectures में पढ़ चुके हैं, अभी यह बीजिकली यह देखें, complicated सा जो फार्मूला है, यह आपने जाद करना है, यह y intercept निकालने का फार्मूला है, एक लिए आपको is equal to y mean, यह जो y को बार है, y बार, इसको यह actually y का mean है, y की जो values है, उनका mean है, minus b, x bar का मतला है, x की जो value है उनका mean है, हम पहले y mean और x mean न थोड़ा length ही है, वह मैं को करके दिखाता हूँ, x mean, x bar जो है, जो x का mean है, x bar is equal to summation of x divided by n, summation of x का मतलों, जो x ही जतनी values को add करना है, plus करना है, तो फिर summation of x के लाता है वो, ठीक है, और divide करना n से, जो कि हमारे total number of values जो है, कितनी हैं, अगर आप count करें तो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 values है, ठीक है, तो हमने divide by 9 कर दिया और हमारे पार रिजल्ट आगे 11, 3, 3, इसी तरह y का निकालेंगे, y की जतनी value प्लस कर लेंगे, 3, 2, 2, आजाएगा, जाएगा, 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 33.56 आजेगा, यह हमने कर लिया, जी, हमने x bar और y bar निकाल लिया, अब जासे इस equation मे bx की जगा पे, b की जगा पे, minus 2.83 और यह सारी values जो है, हमने put कर दी, b भी इसके अंदर put कर रहा है, a के अंदर, क्योंकि a निकालेंगे लिए हमारे पास y bar और x bar तो है, b रह गया तो b हमने यहां से उसने calculate 2.83, वब मैं अभी आपको calculate करके दिखाता हूँ, b इसको 2.83 कैसे आया है, अभी हमारे पास आगया, a 1.47 बाकी रागया, b, b के लिए आपको अभी बाले चलता हूँ, यहां पे, ठीक है जी, सारी values जो है, x की मैंने यहां पे no down करनी, yellow तक 17 तक, y की भी बादी सारी no down करनी, यहां तक, अभी इनको, अभी x और y को दोनों को multiply करके, 5 multiply 16, 80, 6 multiply 90, 1, 1, 4, इसी तरहीं दोनों को multiply करते जाएं और यहां पे 850 तक महुँच जाएं, x स्केर, जैसे x का स्केर, 5 का स्केर, 25, 6 का स्केर, 36, 8 का स्केर, 64, इसी तरह चलते जाएं और यहां तक आकर रुक जाएं, फिर जो आखरी यह कलर में यह वाला डाला हुए, यह वाला कलर, hiç में जो red में नम्बर है, सब नम्बर को add करें, 202 बन जाएगा, सब नम्बर को add करें 202 बन जाएगा, इस तरह यह आजएगा और इस तरह इनका sum यह वाला आजएगा, अब यह कहलाएंगे क्या, जब x का sum आजएगा seulement 0, यह कहलाएगा summation x, एक एक्स जिसको ना, सिंबल में जो आपको दिखा रहा था y की समेशन y बन जाएगा समेशन xy समेशन x square अभी हम just value पूट कर लेते हैं value यह वाला फार्मूला मैंने वहां से B value calculate करने हम यहां पे आये हैं यह तरीका जो है बुक के अंदर solving की हुआ method तो यह यहां से आप note कर ली जगा अभी हमने जो value देखी n की value 9 थी हमारे पास summation xy summation xy को थोड़ा से हम इसको उपर ले जाते ठीक है summation xy क्या था यह वाला 3853 summation x क्या है 102 summation y क्या 302 यह लिखे और जो x आपको बड़ा नदर आ यह multiplication के लिए use किया फिर n 9 summation x square क्या था यह 1308 यह already square है, square करके पर add किया है summation minus 102 summation x square means 102 का square करना 102 को दोबार लिख दिया आगे जनाब आप simplify करेंगे आपके b 2.83 आजेगा यहां से यह result यह 2.83 handout पर आजए 2.83 क्या आगे सही हो गया जी अभी आप जो y is equal to यह वाली equation थी हमें जो उसने दी थी उसके अंदर value पुट करेंगे b यहां से यह आगया और 1.4 से यह आगया और यह हमारे पर result वागया थी अभी यह वाला problem भी समय ले यह बाकी का जो portion है वह सारा Excel का वह मैं Excel में आपको जाकर समझा दूँगा यह देखेंगे sampling distribution in R Example 1 यह जो heading लिख रहा है यह वाला करते है Can look at sumber size means कोई भी sumber size उसने दिया N is equal to 5 का दिया हमें जैसी example ऐसे चुरू हो रही है ठीक है null hypothesis R is equal to calculated coefficient 0.8 take the significance at 5.5% confidence level अभी समय ने वारी बात यह है कि sumber size तो हमें पता कि N is equal to 5 उसने लिया हुआ N is equal to 5 का sample था और हमने calculating कि result ऐसी दे रहा हमें तो उसका coefficient of correlation जो आया R आया point 8 आ गया अच्छा यह अब null hypothesis समझे थोड़ा गोर से सुनिएगा एक पहले आप hypothesis समझे क्या होता है मफरूजा जिसको उर्दमे कहते है hypothesis यह है कि आप आप एमना आपके एक मफरूजा बनाते है hypothesis बनाते है कि अगर मैं water के अंदर कोई specific medicine अगर डाल देता हूँ तो यह पोदा जो है जिस पोदे को मैं पानी दूँँगा उसकी growth तेजी से होगी ठीक है यह है hypothesis आपको hypothesis जब होता है तो आपको उसके बास जब एक्सपरिमेटिर्ट से उसको थावथ करना होता है ठीक है तो मीज के hypothesis ऐसे है, चिसफे process अगर एक्सपरिमेट्स आपने थावथ करना होता है उससे पहले वह जिस hypothesis क्या होता है जिस हतने है यह मेरुार के अंदर के जी वाटर के अंदर जो मैंने मैडिसन डाली है उस से पोदे की बढ़ने की एक रिलेशन है तब ही तो हमने ये बात की नल हाईपोथेसिस कहता है कि नई जी इन दोनों के दरमेण, इन वेरेबल के दरमेण कोई वास्ता नहीं है कोई रिलेशन नहीं है और हमने बढ़ा कि जब कोई रिलेशन नहीं होता तो कॉफिशन और को रिलेशन जा होता है जीरो, आर इस इकल डू जीरो तो नल हाईपोथेसिस इस वाज़ इस इकल डू जीरो लिया लिए कि यह वाली एक्जेमपल हमने याद रखनी है अगर आपने नल हाइपोथेस तो गल्स साबस कर दिया तो आपका जो मुफ्रूजा था वो सही साबस हो जागा और आपकी बात बुक्स में लिखी जाएगी कि ये बात ऐसा ही ठीक है जी अभी ये कहा रहा है कि साइज आपके पर अनरेसिकूट 5 है और जो भी अनरेसिकिया है सामपसाज़ और कहा तो कोफिशन्ट को रिलेशन पॉइंट 8 है ये कह रहा कि उनके दिर में रिलेशन एक्सिस करता है और नल हाइपोथेस कह रहा है कि आर जीको जीरो है जी कहा जी अब सिगनिविकन्स लेवल किया है confidence level confidence level ये होता है जासे मैं आपको data collect किया और आप मुझे कहते है कि आपको इस data पे कितना trust है कि ये साही है मैं कहते हूँ जी 5% मेरा trust है 5% trust का मतलब ये है कि अगर मैं ये data दिबारा भी collect करता हूँ तो 5% chances है कि ये data दिबारा भी ऐसा ही मिलेगा ठीक है अच्छा यह आपको 5% कम इस विसे लग रहा होगा कम लग रहा होगा कि लिए कम है नहीं उसकी वाज़ा यह है कि यह पूरी population के इसे एक sample उठाया जाता है तो फिर confidence level down हो जाता है इंसान का converted level down हो जाता है अच्छा अभी इसको check कैसे करना है यह अगर इतना data दिया हो तो आप इस question को solved ऐसे करेंगे यह solution देख लिए अभी आप एक हो था degree of freedom ठीक है degree of freedom calculate करने का फार्म होता है v is equal to n-2 n हमें पाता है 5 है जो कि sample size है और minus 2 फार्मले का हिससा है तो 5 minus 2 जो होगा 3 आज़र आगया तो आपके पास v आगया 3 अच्छा अभी हमने करना क्या है कि दो value important होती है एक तो होता है इस question को solve करने के लिए confidence level 5% है 5% को fraction में convert करें तो 0.05 आगया सही होगा जी ये दो values आगी आपके पास v is equal to 3 आगया ये अब जब आपके पास आगी तो आपके पास ये table जो है दिया होगा ये table इस table कहते है Pearson product moment correlation coefficient table of critical values इसमें इसमें क्या find कर रहे हैं आप ही find करने आए ना आर अच्छा जो आर होते है coefficient correlation उसको Pearson product moment correlation coefficient भी कहते है तो इतना लंबा सा नाम भी है उसका ठीक है आर जिसको आर कहते है simply हम फिर आप इत क्या करना वी जो है वी की values आपने देखनी है वो आपको मिलेगी ये वर्टिकली ठीक है ये जो n is equal to number pairs of data df जो है degree of freedom n is equal to ये लिखा हुआ ठीक है जी आपकर 3 आया तो आपने ये वाला column पकड़ लेना थी पकड़ लेना थी पकड़ लेना थी अब इसके बाद आपने 0.05 level of significance या level of confidence तो वो आपके पास यह वाला आपकर पास ये वाली value आगी सही है जी ये 0.878 आगी value तो इस value का आपने compare करना जो आपने calculate की हुई है जिसके जो आपने आपको given r अगर आपकी value relation exist करने की value ये वाली जो value है बड़ी है उस value से जो कि आपके बाद को data में given है 0.8 given है अगर ये उससे बड़ी है तो इसका मतलब हुआ कि null hypothesis 2 हो गया 2 कैसे हो गया अब देखें जी 0.8 आपने calculate 0 0.8 minus 0.878 क्या माइनस में result आगे it means के r is equal to 0 से below result चला गया r is equal to 0 से below result जाने के मतलब null hypothesis ठीक हो गया null hypothesis तो पहले ही कह रहा था relation नहीं है ठीक है तो माइनस में चला गया तो इस वजा से इसके लिए line यहां पर लिखेगा उस line को देख लें you will find the tabulator value 0.878 sample value 0.87 is less than 0.878 correlation is not significantly different from 0 at 5% level 0 से different नहीं हुआ कि मतलब कि वो negative में चला गया ना variations are not strongly associated same अभी देखते हैं दूसरा problem देखते हैं minus 0.95 के साल ठीक है अच्छा जब यह calculation करता है table से फिर value हमने उठाई वो इसने 23 निकला और confident level भी वह ही है तो अभी भी 0.87 ही दी है जासे उसने इस question के अदर coefficient correlation वाला change किया अच्छा जब यह comparison किया जाता है तो यह minus 1 ग्रोन कर दी जाती है अभी देखें कि आपका जो आपकी जो value calculator थी वो बड़ी थी जो टेबल से निकली तो it means correlation is significantly different from 0 to 5% level variable strongly associated जो कि आपका calculator है टेबल से अगर बढ़ा होगा टेबल वाली value से तो आपका relation exist करेंगा चलिए माशली अब यह एक्सेल वाला पार्ट रहेंगे और यह माशली आपने खत्म करनी है चलें जी ओके जिलना विज्द से लाम लिए